Hello, this is Vikas Kumar Singh and here I would like to present a concept about basic electrical engineering. जैसा कि हम सबको पता है, मैंने पूछा था आप लोगों से कि आप लोग कमेंट करके बताइए। एक तो पहली चीज़ ये कि आप लोगों के व्यूज़ काफ़ी कम हो रहे हैं और आप लोग लगता है इसको कंसिस्टेंटली देख नहीं रहे हैं, ठीक है। तो कोई भी वीडियो अगर मैं डालता हूँ तो उसको लास्ट तक उसको प्लीज़ देखिए, तो इससे क्लियर हो पाएगा। अदरवाइज़ मेरा मेरा करना मेहनत मेहनत सब बेकार है। फिर भी मेरी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी हम कर रहे हैं। आप लोग बस इतना ही है कि भाई कंसिस्टेंटली इसको फॉलो करिए। कोई चीज़ अगर फ्री में मिल रही है तो उसकी ऐसा नहीं है कि वो वैल्यू नहीं है उसकी। इसी चीज़ के आप इतने अच्छे खासे पैसे पे कर देंगे फिर भी शायद आपको ये चीज़ ना मिले। कोई बात नहीं, चलिए देखिए इसे। बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, जैसे कि हमने कहा था आप लोगों को बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में स्टार्ट करूँगा और ये आप लोगों के लिए है, ये टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। इसको अलग रखिए, ये आपको करना है, ये वो है जो मुझे पढ़ाना है। बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के बारे में अब टॉपिक पे सीधा सीधा आते हैं। तो जो जो चीज़ आपके एसएससी में और जेई में आएगी वो सबको मैं ब्रीफ करता चला जाऊंगा। जो भी मैं बोल रहा हूँ उसको आप चाहे तो नोट्स बना के लिख लीजिए, चाहे कहीं भी, क्योंकि इतना लिखूंगा अगर बोर्ड पर टाइप लिखना शुरू करूँगा तो बहुत वीडियोज़ लंबे हो जाएंगे और आपका टाइम भी वेस्ट होगा। तो आपको फ़िलहाल उसको रिवाइंड करके आप पीछे करके देख सकते हो, ठीक है। नेटवर्क एलिमेंट्स, ठीक। नेटवर्क एलिमेंट क्या होते हैं? नेटवर्क एलिमेंट वो होते हैं जो आपके नेटवर्क में यूज़ होते हैं। दो ही तरह के एलिमेंट होते हैं नेटवर्क में, या तो एक्टिव होते हैं या तो पैसिव होते हैं, ठीक। एक्टिव एलिमेंट वो एलिमेंट होते हैं जो आपको एनर्जी देते हैं, ठीक है। एनर्जी देने वाले एलिमेंट जैसे कि आपके सोर्सेज हो गए, battery source, current source, power source, जितने भी पावर सोर्सेज होते हैं, एनर्जी सोर्सेज, वो एक्टिव एलिमेंट में आते हैं। पैसिव एलिमेंट वो होते हैं जो एनर्जी लेते हैं, ठीक है। पैसिव एलिमेंट में क्या हो जाते हैं आपके, मोस्टली पैसिव एलिमेंट में तीन चीज़ें ही आती हैं इलेक्ट्रिकल के अंदर, एल, आर और सी, यानी इंडक्टर, रजिस्टर, कैपेसिटर, ठीक। ये तीनों पैसिव एलिमेंट होते हैं। और एक्टिव एलिमेंट में क्या होते हैं, वोल्टेज सोर्स, करंट सोर्स, ये सब होते हैं, ठीक है। इंडक्टर, रजिस्टर, कैपेसिटर में इनकी एक प्रॉपर्टी होती है कि इंडक्टर जो होता है आपका, वो आपकी एनर्जी को स्टोर करता है, कैपेसिटर आपकी एनर्जी को स्टोर करता है, बट रजिस्टर आपकी एनर्जी को डिसिपेट करता है, यानी बर्बाद करता है। मतलब ये एनर्जी को यूज़ तो तीनों करते हैं, बट ये दोनों स्टोर करते हैं, बट ये बर्बाद करता है। अगर ये पूछा जाए कि एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट कौन से हैं, तो ये दोनों हैं। अगर ये पूछा जाए एनर्जी यूज़ कौन कौन से करते हैं, तो ये तीनों यूज़ करते हैं, ठीक है। ये किस फॉर्म में एनर्जी को यूज़ करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ये किस फॉर्म में यूज़ करता है, ये हीट के फॉर्म में उसको यूज़ करता है, ये कह लो डिसिपेट करता है, बर्बाद करता है, ठीक है। एनर्जी भी दो फॉर्म में होती है, एक स्टैटिक एक डायनेमिक। तो स्टैटिक फॉर्म में कैपेसिटर सेव करता है, स्टैटिक याद रखिएगा, डायनेमिक फॉर्म में इंडक्टर सेव करता है, ठीक है। इतनी चीज़ें क्लियर हो गई। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, जो क्वेश्चन आते हैं डायरेक्टली मैं वो पॉइंट बता रहा हूँ। अब इलेक्ट्रिकल नेटवर्क कितने टाइप के होते हैं, ये इलेक्ट्रिकल नेटवर्क के टाइप्स लिखे हुए हैं।
Active network, passive network, linear network, non linear network, unilateral network, bilateral network, lumped network, distributive network. ठीक है, एक्टिव नेटवर्क और पैसिव नेटवर्क का क्या मतलब होता है? अच्छी सी सीधी सी बात है, कोई ऐसा नेटवर्क हो जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक्टिव सोर्स हो, यानी कोई वोल्टेज सोर्स या करंट सोर्स हो और कुछ ना हो उस नेटवर्क में, तो उसको एक्टिव नेटवर्क कहेंगे। पैसिव नेटवर्क वो नेटवर्क होता है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आर, एल या सी हो, इन तीनों के अलावा और कुछ ना हो, मतलब कोई भी सोर्स ना हो, वोल्टेज या करंट सोर्स, तो उसको पैसिव नेटवर्क कहेंगे। लेकिन हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जो आप लोग देखते होंगे कि ऐसे हमारे बैटरी लगी है, एक रजिस्टर लगा है, इधर रजिस्टर, ऐसे कुछ, तो ये नेटवर्क में क्या हो, ये है एक्टिव एलिमेंट, ये है पैसिव एलिमेंट। तो हमारे नेटवर्क में क्या है, ये दोनों ही दिए हुए हैं। तो इस, इसलिए इस नेटवर्क को ना एक्टिव नेटवर्क कहेंगे पूरी तरह से, ना पैसिव नेटवर्क कहेंगे पूरी तरह से, ये बोथ है। अच्छा, अब आ जाइए linear network, non linear network. ठीक है, लीनियर नेटवर्क वो नेटवर्क होता है जिसमें कि इसके जो पैसिव एलिमेंट होते हैं, यानी आर, एल और सी इस नेटवर्क के, वो अगर टाइम पर डिपेंड ना करते हों, ठीक है, टाइम पर, टेम्परेचर पर, इन सब चीज़ों पर डिपेंड ना करते हो। कहने का क्या मतलब है कि अगर हम टाइम, टेम्परेचर वगैरह इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करें, घटाएं या बढ़ाएं, तो उससे इन तीनों पर कोई फ़र्क ना पड़े, रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस, कैपेसिटेंस पर कोई फ़र्क ना पड़े। अब हम लोग क्योंकि डीसी के बारे में फ़िलहाल पढ़ेंगे, अभी डीसी नेटवर्क के बारे में पढ़ रहे हैं, हम आगे आपको एसी बताएंगे। तो डीसी में सिर्फ आर यूज़ होता है, एल और सी एसी में यूज़ होता है। वो क्यों होता है सब वहाँ बताएंगे। ठीक है, तो जिस टेम्परेचर और करंट का, टेम्परेचर का, सॉरी, टेम्परेचर और टाइम का आर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर नहीं पड़ता तो वो लीनियर नेटवर्क है। अगर पड़ता है, यानी टेम्परेचर और टाइम को हम आगे पीछे करके आर एल सी में फ़र्क डाल सकते हैं, तो वो नॉन लीनियर नेटवर्क होता है। ये आपके जो ओम का नियम होता है ना, वो हमेशा लीनियर नेटवर्क पे चलता है, नॉन लीनियर पे नहीं चलता। तो यहाँ पर ओम्स लॉ नहीं चलता इसमें, लेकिन इसमें चलता है। ये ओम्स लॉ यहाँ चलता है लीनियर केस में। फिर आता है यूनिलेटरल नेटवर्क, बाइलेटरल नेटवर्क। वो नेटवर्क जिसमें जो पैसिव एलिमेंट लगे होते हैं, जैसे मान लो आपका एक सोर्स है, ये एसी सोर्स है एग्जाम्पल के तौर पे, रजिस्टर लगा है यहाँ एक। अब यहाँ पे क्या है, करंट के डायरेक्शन चाहे ऐसे हो चाहे ऐसे हो, इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी ये करंट दोनों साइड से जाने देगा, इधर से भी जा सकता है करंट, इधर से भी जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे कहेंगे यूनिलेटरल नेटवर्क, सॉरी इसे कहेंगे बाईलेटरल नेटवर्क, गलत बोल दिया। और यूनिलेटरल वो नेटवर्क होता है जो डायरेक्शन डिपेंडेंट होता है। जैसे कि आपका मान लीजिए यहाँ डायोड हमने लगा दिया, तो डायोड में आप जानते हैं करंट इसी तरह से जा सकती है, इस तरह से तो नहीं आएगी, तो एक फिक्स डायरेक्शन में लग सकता है। तो जो कोई एक डायरेक्शन को मात्र फॉलो करता हो, यानी एक डायरेक्शन पे ही जाने देगा, दूसरे डायरेक्शन पे नहीं जाने देगा, तो उसको हम बोलेंगे यूनिलेटरल नेटवर्क। ये होता है।
यूनिलैटरल नेटवर्क वो नेटवर्क होता है जिसमें डायरेक्शन फॉलो होती है। बायलैटरल नेटवर्क वो नेटवर्क होता है जिसमें डायरेक्शन का कोई महत्व नहीं होता, यानी पैसिव एलिमेंट जो है आपका आर, मान लो जैसे यहाँ पर रजिस्टर दिख रहा है तो उसमें कहीं से भी करंट जा सकती है, इधर से भी इधर से भी। इसके बाद आता है लम्प्ड नेटवर्क, डिस्ट्रीब्यूटिव नेटवर्क। ठीक है, इसकी थ्योरी वगैरह लिखोगे बहुत टाइम लगेगा आपको। नोट्स जो बनाने हैं वो आपके मेनली होने चाहिए पेपर पर्सपेक्टिव से। ठीक, तो जो भी मैं बोल रहा हूँ वीडियोस बार बार सुनोगे क्लियर हो जाएगा। Lumped network, distributive network. Lumped network वो नेटवर्क होता है जिसमें कि आपके जो एलिमेंट होते हैं, मान लीजिए जैसे ये आपका बैटरी सोर्स है, ये आर है, ये एल है, मान लीजिए आर और एल लगा हुआ है, आर है, एल है और ये बैटरी सोर्स, बैटरी सोर्स तो नहीं, फिर एसी दिखाओ यहाँ पर क्योंकि डीसी में एल काम नहीं करता। अब यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस आपको अलग अलग दिखाई दे रहा है। तो वो नेटवर्क जहाँ पर आपके जो एलिमेंट होते हैं यानी पैसिव एलिमेंट, वो अगर आपको क्लियरली अलग अलग दिखाई दे रहे हैं, आर एल दिख रहा है उसके अंदर, तो वो लम्प्ड नेटवर्क होता है। और वो नेटवर्क जिसमें आपके एलिमेंट आर एल और सी दिखते नहीं हैं मगर उनके गुण उसमें विद्यमान होते हैं, जैसे कि आपका ट्रांसमिशन लाइंस होती हैं, तो ट्रांसमिशन लाइंस जो आपकी होती हैं उसमें क्या होता है, उसके अंदर इंडक्टेंस का भी गुण होता है, कैपेसिटेंस का भी गुण होता है, रेजिस्टेंस का भी गुण होता है। कहने का मतलब होता है इंडक्शन, इंडक्टेंस जो आपकी लाइन होती है वो एनर्जी स्टोर भी करती है, बर्बाद भी करती है, गर्म होती है, गर्मी होती नहीं उसके तार के आसपास, तो सारे गुण उसमें आर एल सी के होते हैं, लेकिन उसमें रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस अलग अलग दिखाई नहीं देता, अलग अलग नहीं दिखता। ठीक है, तो वो नेटवर्क जहाँ पे R L C passive element अलग अलग ना दिखते हों उसको डिस्ट्रीब्यूटिव कहते हैं, और जहाँ अलग अलग इंडिविजुअली दिखे हैं आपको कि एक रजिस्टर लगाया फिर एक इंडक्टर लगाया, वो दिख रहा है आपको, तो उसे लम्प्ड नेटवर्क कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका इलेक्ट्रिकल नेटवर्क, इतनी चीज़ क्लियर हो गई। इसके बाद आप आ जाइए अपने एनर्जी सोर्सेज के ऊपर। मैं इसको बिठा दे रहा हूँ, ठीक है। अब फिलहाल ये बोर्ड तो है नहीं कि वेट करूँ आप लोग का, आप लोग तो देख ही चुके हो सब, तो इसको देख लो। इसके बाद आपके एनर्जी सोर्सेज आते हैं। एनर्जी सोर्सेज बेसिकली दो तरह के होते हैं, voltage source, current source. Voltage source, इसमें क्या होगा, यहाँ वोल्टेज लगा होगा, ये आपका हो गया वोल्टेज सोर्स। ठीक है। अच्छा, मैंने यहाँ नीचे लिखा हुआ है both are time invariant and time variant, यानी वोल्टेज सोर्स हो या करंट सोर्स हो, दोनों ही सोर्स दो प्रकार के होते हैं, टाइम इनवेरिएंट भी होता है, टाइम वेरिएंट भी होता है, और यही नियम करंट सोर्स पे भी लगता है। सिमिलरली ये दोनों प्रकार के जो सोर्स होते हैं वो आइडियल भी होते हैं, प्रैक्टिकल भी होते हैं। ठीक है, टाइम इनवेरिएंट और टाइम वेरिएंट का क्या मतलब होता है? वो सोर्स जहाँ पर समय का प्रभाव पड़ रहा हो, जैसे कि आप लोग देखते हैं वी लिखा है यहाँ पर, आर लिखा है यहाँ पर। अगर ये चीज़ मैं ऐसे बना दूँ, एसी सोर्स वी ब्रैकेट में आर और एल, या एल ना भी लगे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आर जो रजिस्टर होता है आपका ना वो एसी डीसी दोनों में चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर ब्रैकेट में टी लिखने का क्या मतलब है? टाइम का इस पर प्रभाव पड़ रहा है। इस तरह के जो टी वाले टर्म होते हैं वो आपके एसी में आते हैं, और जो डीसी में आते हैं वो आपके विदाउट टी वाले आते हैं। तो इस तरह के जो होते हैं वो डीसी वाले होते हैं, इस तरह के एसी वाले होते हैं। तो जो डीसी आपका होता है ना वो होता है टाइम इनवेरिएंट। टाइम इनवेरिएंट का मतलब होता है जिस पे समय का प्रभाव नहीं पड़ता है। और जो आपके एसी वाले होते हैं वो होते हैं टाइम वेरिएंट, इसका मतलब इस पर समय का प्रभाव पड़ता है आपके, ठीक है। इसी तरह से करंट सोर्स भी होता है। करंट सोर्स का आप लोग डायग्राम देख लीजिए। मान लीजिए जैसे करंट सोर्स है, स्पेलिंग वगैरह पर ध्यान न देना यार, मुद्दे की बात कर रहे हैं। करंट सोर्स रेजिस्टेंस यहाँ आई है और ये आर है। सिमिलरली अगर करंट सोर्स आई ब्रैकेट में टी आर या एल कुछ भी लगा दो, क्योंकि भाई जब एसी आ गया तब तो कुछ भी लग सकता है, डीसी में सिर्फ आर लगेगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखिए, ये टाइम पे डिपेंडेंट नहीं है तो इसे कहेंगे टाइम इनवेरिएंट, जो डिपेंडेंट ना हो। ये टाइम पे डिपेंडेंट है तो ये है टाइम वेरिएंट। देखिए हिंदी मीडियम के स्टूडेंट भी इस बात पे ध्यान दें कि उनको इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी याद होनी याद होनी चाहिए, सॉरी, क्योंकि पेपर हिंदी में नहीं आता SSC JE का, ठीक। तो उस चीज़ पर थोड़ा ध्यान दें। हम शुरुआत से क्लास में कहते थे कि इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी ध्यान दिया कीजिए। इसके बाद आता है आइडियल और practical sources. Ideal voltage source, practical voltage source. इसका क्या मतलब है? इसका सिंपल सा मतलब है, जो भी आपका सोर्स होता है, जैसे मान लीजिए वोल्टेज सोर्स में वोल्टेज सोर्स होगा, करंट सोर्स में करंट सोर्स होगा, ठीक है। अब हम यहाँ डीसी की बात कर रहे हैं तो एसी वाले हटा देते हैं, कोई लेना देना नहीं है इनसे। अब यहाँ आइडियल और प्रैक्टिकल की बात कर रहे हैं। आइडियल वोल्टेज सोर्स में क्या होता है, जो वोल्टेज सोर्स आपका होता है इसके अंदर रेजिस्टेंस जो होता है वो शून्य होता है, यानी सोर्स के अंदर कोई रेजिस्टेंस नहीं होगा। लेकिन यही देखो इसमें भी यही होता है आइडियल के केस में। लेकिन प्रैक्टिकल के केस में क्या होता है, जो आपका अपना वोल्टेज सोर्स होता है या करंट सोर्स होता है उसके अंदर भी कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होता है, यानी जिसको हम लोग उसका आंतरिक प्रतिरोध हिंदी में या इंग्लिश में इंटरनल रेजिस्टेंस कहते हैं, ठीक है। हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो जनरली हम लोग आइडियल मान के चलते हैं। किसी किसी क्वेश्चन में बोल देता है कि फलाने वोल्टेज सोर्स या करंट सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस इतना है, तो उसमें फिर वो भी जोड़ देते हैं और क्या, ठीक है। तो ये हो गया आपका टाइप्स ऑफ एनर्जी सोर्सेस।
नोट्स अपने बनाते चलिएगा बेटा, ठीक है, क्योंकि जो क्वेश्चन हम आपको ऐसे बता रहे हैं इसमें कभी-कभी क्या होता है कि ये डायरेक्ट स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आ जाते हैं और फिर कंफ्यूजन पैदा हो जाता है कि इनवेरिएंट सोर्स क्या होता है, चार स्टेटमेंट लिख दिया उसमें, टाइम इनवेरिएंट क्या होता है, टाइम वेरिएंट क्या होता है। तो जो जो मैं बोल रहा हूँ ना उसको अपनी भाषा में अच्छे से लिख लेना, ठीक है, क्लियर है ना। अब हम इसके बाद आते हैं Ohm's Law पे, यानी ओम का नियम। क्लियर, ओम का नियम क्या है देखते हैं। Ohm's Law, ओम का नियम है क्या असल में? ओम के नियम में कुछ नहीं है, बस ये है, इसकी थ्योरी और परिभाषा लिखने की ज़रूरत नहीं। सुन लो क्या होता है ये जो बोल रहा हूँ मैं। यहाँ पर ये जो होता है यही है ओम का नियम। असल में ओम का नियम ये होता है, ठीक है। एक बार एसएससी में ये क्वेश्चन आ चुका है, पता नहीं आपके प्रीवियस ईयर के सेट में होगा कि नहीं होगा, कि उसमें ओम का नियम पूछा गया था। क्या होता है ओम का नियम, क्या ये लिखा जाता है ओम का नियम, ये हम लोगों ने बनाया है, एग्जैक्टली ये नियम होता है। यानी जो आपकी करंट होती है, ठीक है, वो rate of change of potential यानी विभवांतर के समानुपाती होती है। किसी भी सर्किट में बहने वाली करंट उसके विभवांतर, विभवांतर, विभव नहीं, I mean to say potential difference, potential नहीं, वोल्टेज नहीं, वोल्टेज डिफरेंस, यानी ये जो वी होता है ना, ये असल में आपका, ये समझिए इसको ऐसे लिखते हैं V two minus V one, किन्हीं दो का डिफरेंस। कभी भी विभव पे करंट का फ्लो नहीं होता, विभवांतर पे होता है, ठीक है। तो किसी भी सर्किट का पोटेंशियल डिफरेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसमें फ्लो करने वाली करंट, और उस सर्किट के रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। यानी विभवांतर जितना ज़्यादा होगा करंट उतनी अच्छी फ्लो करेगी, और रेजिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा करंट उतनी कम फ्लो करेगी। यानी रेजिस्टेंस करंट को रोकता है। तो कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आता है कि आर एल सी इन तीनों में कौन सी चीज़ करंट को अपोज करती है, रोकती है, तो रेजिस्टेंस रोकता है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस अपोज करता है करंट का। ये है आपका ओम का नियम। ओम का नियम जब सॉल्व किया गया तो जब प्रोपोर्शनलिटी का साइन यानी इसको हटाते हैं जब ना, तो एक कांस्टेंट लगाते हैं, तो कांस्टेंट की जगह लगा दिया गया के, के वी अपॉन आर, और हमने के की वैल्यू को एक मान लिया, तो बन गया फॉर्मूला आपका I equal to V upon R. ये है ओम का नियम। ये तो हमने बाद में इसको ऐसे बना दिया, इसको V equal to I R, तो हम लोग इसलिए इसको याद रखते हैं, ठीक है। ये है हम कुल कहानी ओम के नियम की, ठीक। कोई दिक्कत तो नहीं है इसके अंदर?
बाकी ओम का नियम किस पे चलता है किस पे नहीं चलता है वो नीचे हमने पिछले अभी थोड़ी देर पहले बता दिया था, तो उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद जो चीज़ आती है वो है आपकी जो तीन बेसिक सर्किट एलिमेंट्स हैं, कौन कौन से, आर, एल और सी, ये होते क्या हैं, बस इसके बारे में और बता दें, ठीक है। अब वीडियोस थोड़े से आपके लंबे आएंगे तो उसमें इरिटेट नहीं होना, लास्ट तक देखना है, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं बेसिक सर्किट एलिमेंट्स, जो बताने जा रहे हैं वो कौन कौन से हैं, आर हैं, एल है, सी है। बेसिक सर्किट एलिमेंट्स क्या है, रेजिस्टेंस यानी आर, इंडक्टेंस यानी एल और कैपेसिटेंस यानी सी। आर, एल और सी ये हैं आपके, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं रेजिस्टेंस की। पॉइंट वन, रेजिस्टेंस, इसको इस तरह से डिनोट करते हैं आर, ये इसका सिंबल होता है। इसकी यूनिट कितनी होती है, इसकी यूनिट ओम होती है, ठीक है। रेजिस्टेंस की इसका बेसिक फार्मूला क्या होता है, इसका फार्मूला होता है capital R equal to rho L upon A, ठीक है। Capital R equal to rho L upon A, जहां एल क्या होती है, लेंथ इन मीटर, ए क्या होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल यानी मीटर स्क्वायर, और ये क्या होता है, रो क्या होता है आपका, ये होता है रेजिस्टिविटी, ठीक है, प्रतिरोध, प्रतिरोधक, प्रतिरोधक, सॉरी यार रेजिस्टिविटी याद रखो बस, ठीक है। और इसकी यूनिट जो होती है वो होती है ohm, sorry ohm, ohm metre, इसकी यूनिट ओम मीटर होती है, इसकी यूनिट मीटर होती है और इसकी यूनिट मीटर स्क्वायर होती है, ठीक है। तो लिख के देखो, अगर ohm metre into metre upon metre square लिखोगे तो मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर कट जाएगा, बचेगा सिर्फ ओम, इसलिए यूनिट इसकी ओम होती है, मतलब जान लो, ठीक है। ये है आपकी इसकी पूरी कहानी, ठीक। अच्छा, एक कूलाम में कितना जूल होता है, 4.2 जूल होता है, और एक जूल में कितना, एक कैलोरी में कितना जूल होता है, सॉरी कूलाम बोल रहे हैं, एक कैलोरी में 4.2 जूल होता है और एक जूल में 0.24 कैलोरी होती है। ये टर्म याद आ गया, इसको लिख लो क्योंकि ये कभी-कभी पूछ लेते हैं। एक कैलोरी में 4.2 जूल होता है, ये तो सबको याद रहता है। एक जूल में 0.24 कैलोरी होती है, ये याद नहीं रहता। याद रहना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कैलकुलेटर वहाँ अलाउ नहीं होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन वही आएंगे जिसकी कैलकुलेशन आसान होगी, ठीक है, क्लियर है ना। अच्छा, ये तो हो गया रेजिस्टेंस के बारे में। अच्छा, एनर्जी, अब एक चीज़ और देख लो जरा, रेजिस्टेंस के बारे में आपका ये हो गया, V equal to I R Ohm का नियम होता है, ठीक है। ये तो हो गया आपका वोल्टेज। अगर करंट के लिए कहा जाए तो current I equal to V upon R हो जाएगा, उसके नियम फॉर्म में भी फॉर्मूला आ जाएगा। एनर्जी के लिए कहा जाए अगर, तो एनर्जी के केस में क्या होगा, हम्म एनर्जी के केस में कहा जाए तो क्या होगा, V square upon R into T या फिर I square R into T, V square upon R into T, I square R into T. तो ये सब आपके फॉर्मूला हो जाएगा एनर्जी केस में, ठीक है। अब इसके बाद आ जाता है इंडक्टेंस। इंडक्टेंस क्या होता है, ये आपका रेजिस्टेंस के बारे में आ गया, ठीक। रेजिस्टेंस का इसका क्या मतलब होता है समझ ही रहे होंगे। रजिस्ट रेजिस्टेंस जो होता है किसी भी मटेरियल की रजिस्टिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी रजिस्टिविटी अगर बढ़ेगी तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा। उसके लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी अगर लेंथ बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा। और उसके क्रॉस सेक्शनल एरिया के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी अगर उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा। यानी कोई तार अगर तुम मोटा कर दोगे, समझ रहे हो बात को, मान लो जैसे इतना पतला है उसको तुमने मोटा कर दिया, अगर पतला तार है आपका, आपने उसको थोड़ा मोटा कर दिया, मोटा कर देंगे तो उसका जो रेजिस्टेंस होगा ऑल ओवर वो घट जाएगा, ठीक है। ये सब इस्तेमाल होता है जब पावर सिस्टम ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ोगे तो तार की रेजिस्टिविटी घटाने के लिए ये तरीके यूज़ किए जाते हैं। तार की विड्थ को थोड़ा सा चौड़ा कर दिया जाता है कि उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया बढ़ जाए तो ये घट जाएगा। अब आ जाता है आपका अगला टॉपिक है, इसके बाद क्या लिखा है भाई, इसके बाद है इंडक्टेंस, ठीक है। इंडक्टेंस, इंडक्टेंस क्या है आपका, इंडक्टेंस वही चीज़ है, ठीक। इंडक्टेंस के विषय में जो कहा गया है उसके बारे में एक बार देख लीजिएगा, इंडक्टेंस असल में होता क्या है। इंडक्टेंस क्या होता है, इंडक्शन के बारे में कहा जाता है V is equal to V, voltage जो होता है आपके किसी भी सर्किट का वोल्टेज जो होता है उसमें rate of change of current के समानुपाती होता है, यानी करंट अगर चेंज होगी तो उसके समानुपाती जो होता है वो वोल्टेज होता है। और ये प्रोपोर्शनलिटी साइन जब हटा था तो इसकी जगह एक टर्म आ गया एल, तो इसीलिए वोल्टेज के केस में फार्मूला बनता है V is equal to L D I by D T. ये याद रखो, ये तो समझाने के लिए बोला है। कोई चीज़ अगर मैं समझा रहा हूँ और वो ना समझ में आ रही हो ना तो कमेंट में पूछ लेना, और फिर भी ना समझ में आ रही हो तो उसका रिजल्ट याद रख लेना, क्योंकि मुद्दा ये है। ठीक, V is equal to L D I by D T. Resistance जो होता है इसको दिखाने का सिंबल होता है ये, ठीक। इसका जो यूनिट होता है वो होता है हेनरी, ठीक है। Formula V is equal to L D I by D T होता है, ठीक है। और फैराडे के नियम से एक फार्मूला V का ये भी होता है, V जो होता है वो rate of change of flux के बराबर होता है। ये आप लोग ने मैग्नेटिज्म में पढ़ा था, पढ़ाया था हमने। D phi by D T equal to V, V यानी ई एम एफ यानी वोल्टेज। तो अगर इन दोनों की तुलना की जाए, ठीक है, जब ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटा तो इसकी जगह पे आ गया एन, ठीक है, यानी अगर हमने इसको इंटीग्रेट किया जब, अब देखिए अगर इन दोनों की हम बात करें तो आएगा आपका N D phi by D T equal to L D I by D T. ये दूसरा इक्वेशन है, ये पहला इक्वेशन है, बाई इक्वेशन वन एंड टू, ठीक है। तो इसको हम लिखते हैं N phi is equal to L I, D T D T हट गया, ठीक है, अरे इसको इंटीग्रेट कर दिया गया मतलब, तो एक ये भी फार्मूला होता है। अब इस फार्मूले को कहीं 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 लिखा होता है L is equal to N phi upon I, तो यही चीज़ तो है, तो ये फार्मूला वहाँ से आता है। तो एल के केस में इसे दो फार्मूले बनते हैं, ठीक है। अच्छा, एनर्जी स्टोर जो आर में था, तो एनर्जी स्टोरिंग का फार्मूला क्या होगा, हाफ एल आई स्क्वायर, ये याद रखना एनर्जी स्टोरिंग का, इसे दिखाओ इसको। वोल्टेज के केस में ये एक फार्मूला होता है, एनर्जी स्टोरिंग केस में ये होता है, ठीक है। ये हो गया आपका इंडक्टेंस के बारे में। बाकी कुछ अगर चीज़ें छूटेंगे तो जब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो उसमें और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, बस रिवीजन जरूर करना। अब इसके बाद आता है आपका कैपेसिटेंस, ठीक है। कैपेसिटेंस के बाद आपका ये लेक्चर जो है वो एंड हो जाएगा आज के दिन का। बहुत जल्दी मैं आप लोगों का फिनिश कर दूंगा कोर्स इसका, बस लास्ट तक लेक्चर देखना सीखो। और भैया लाइक करने में और व्यूज़ में कमी नहीं आनी चाहिए, वरना आदमी के अंदर इतनी जील नहीं होती कि इस गर्मी में पंखा वंखा बंद करके तुम्हारे लिए रिकॉर्डिंग करे, ठीक है।
अब आ गया कैपेसिटेंस। कैपेसिटेंस भी एनर्जी स्टोरिंग डिवाइस होता है, ठीक है। इसको जो सिंबल होता है इसको दिखाने का ये दो पैरेलल लाइंस होती हैं, कैपेसिटेंस ये दिखाती हैं, ठीक है। कैपेसिटेंस दिखाने का क्या फार्मूला होता है? आप यहाँ पे जैसे इंडक्टेंस में क्या था, कैपेसिटेंस में जो करंट होती है आई, वो rate of change of voltage के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। वहाँ क्या था, वोल्टेज जो होता है किसी सर्किट का वो rate of change of current के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था इंडक्टर के केस में। कैपेसिटर के केस में क्या है, जो करंट है वो rate of change of voltage के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सेम here, proportionality का साइन हटाएंगे तो क्या आएगा यहाँ पर, C, C D V by D T. ये फार्मूला देखा होगा तुम सभी लोगों ने, कह दो नहीं देखा। एक फार्मूला और होता है Q equal to C V, यहाँ पे Q charge होता है, V voltage होता है, C capacitor होता है। ये कैपेसिटर के बीच के जो प्लेटों के बीच में चार्ज होता है उसके लिए फार्मूला बना था। तो एक फार्मूला ये होता है, एक फार्मूला ये होता है, वहाँ भी दो फार्मूले थे। अब एनर्जी स्टोरिंग का फार्मूला कैपेसिटर के लिए, तो वो क्या होगा, हाफ सी वी स्क्वायर। ये एनर्जी स्टोरिंग के कैपेसिटर का फार्मूला है। इंडक्टर केस में क्या था, half L I square. Capacitor case में क्या है, हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपका जो है कैपेसिटर वाला टॉपिक खत्म हो गया, क्लियर है, ठीक। अब कल इसकी आगे बताएंगे, तब तक इसको देखिए, इसके नोट्स तैयार करते जाइए, फिर जब आपको हम क्वेश्चन करवाएंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। Thank you so much, stay safe.